हेलो दोस्तों मैं हूँ दिपिका चोदरी आप सभी का सवगत करती है हमारे चैनल औल इंफो हिंदी में उत्तर कोरिया के सर्वोचने तक किंग जोंग उनकी तस्वीर दुनिया भर के मीडिया में अक्सर चाही रहती है लेकिन उनकी नीजी जिन्दिगी अब तक दुनिया के लिए रहसे की तरह है अब यो फिर से चर्चा में है क्योंकि मीडिया रिपोर्ट की मुतागी किंग जोंग उनकी तब्यत बहत खराब है पिछली बार उन्हें 11 अप्रिल को देखा गया मौत के बहत करीब है उत्तर कोरिया का तानशा किंग जोंग उन जाने क्या हुआ है CNN News सहिद कुछ मीडिया रिपोर्ट में किंग की ब्रेंडेड होने की खबर है मगर उसकी पूष्टी नहीं हो सकी अमेरिका की जिस पत्रकार ने सबसे पहले ये खबर ट्वीट की थी उसने बाद में पोस्ट को डिलीट कर दिया किंग जोंग उन उत्तर कोरिया का एक ऐसा तानशा है जिसकी सनक के किससे पूरी दुनिया में मशूर है उसकी करूरता का एक हिसा खोजेंगे तो दूसरा आपको दस मिल जाएंगे वो ऐसा तानशा है जिससे किसी पर रहम नहीं करता किसी को भी मौत की सेजा देना उसके लिए मजाक है उसके समने जुबान खुनला मना है अपनी सनक के लिए दुनिया भर में मशूर उत्तर कोरिया इतानाशा किंग जॉंग की सनक आपने बहुत कम किस्से सुने होंगे लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि उसे आकिर दुनिया का सबसे सनकी इतानाशा क्यूं कहा जाता है अकिर क्यों? उसका खौफ उत्तर कोरिया के हर नागरिक के दिल में रहता है इतना क्रूर होने के बाद भी वो टोप इंटरनेशन लीडर कैसे बना? उत्तर कोरिया के बाहर दुनिया में किंग जों उनको एक राक्षस के रूप में पेश किया जाता है या एक मसकरे के रूप में जो लंदन में एक नाई के पास अपने भाड़े के गुंडे भेशता है जो उसके बालों की कटाई का मजाग उड़ाता है अमेरिका जेशे देश को सामने से चुनोती देता है मन चाहे परिक्षन करता है मगर उत्तर कोरिया मोवएक समराठ है सरवच नेता जिसका प्रभाम अंडल भगवान सरीका है उसकी प्रजा उसके तब तक ताली बजाती है जब तक उनके हाथ न छिल जाए वो देश की संस्कृती की रक्षा में जुटे रहते हैं मगर आक्रमक तरीके से किंग जों उनकी खासियत भी ये है कि वो काम से पीछे नहीं हटता 24 घंटे हफ्तों के सातों दिन देश के हर हालत पे नज़र रखता है कोई भी रिपोर्टो उसमें देरी हो बरदाश नहीं जल्टी पर सजा देना उसकी खासियत है नागरिकों की स्वास्त सेवा पर विए उसने खूप काम किया किंग जोंग उनको किसी भी देश का खौफ नहीं है अमेरिका तो को उसने परमानों हमने की चुनोती दे डाली साल 2012 में किंग जोंग उनके निमंतरन पर प्योंग योंग पहुशने पर एक सक्स काफी अभी चिन था शिंगटन पोस्ट के साथ इंटरूड में उस सक्स ने बताया मैंने किंग जोंग उन से कोरियाई भाषर में कहा मैं फुजी मतो गदार वापस आ गया हूं इसके बाद युवा नेता ने ठीक है ठीक है कहते हुए उन्हें गले से लगा लिया हाला कि केंजी फुजी मतो को कई कहानियों पर सवालय निशान लगाया जाता है लेकिन एक बात पर विशेशेगे सहमत होते हैं दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, वीडियो में दीके जान करें कि अपकी कोल भी रहें तो हमें जरूर कॉमेंट करें साथ ही हमारे चैनल और इंफो हिंदी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ने वीडियो की जानकरी आप तक पहुंसती रहें